नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। शनिवार 26 जून 2021। मित्रों और साथियों, इस संसार में एक अद्भुत रिश्ता है, वो है शिष्य और सदगुरु का रिश्ता। सभी रिश्तों से ऊपर है ये रिश्ता, सदगुरु और शिष्य का रिश्ता। और ये रिश्ता निश्चल प्रेम से बनता है। और प्रेम ने बाड़ी उपजे, प्रेम ने हाट बिकाए, राजा प्रजा जोर से शीश दे ले जाए। परिपूर्ण समर्पण यानी प्रेम। और वही प्रेम उत्तम श्रेणी का होता है, गुरु और शिष्य का प्रेम, शब्द और श्रुति का प्रेम। और ये तब होता है जब चंद्र घर सूर्य, सूर्य घर चंद्र, इड़ा घर पिंगला और पिंगला घर इड़ा। और जब इला घर पिंगला और पिंगला घर इड़ा, तब सुषुम्ना अपनी गति करती, तब वो निश्चल प्रेम होता है। उस प्रेम के आसपास आओ, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमनन। अब बात करते हैं उनके जिनका आज जन्मदिन है या फिर शादी की सालगिरह। यदि आज आपका जन्मदिन है और शादी की सालगिरह है तो Daati Maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। आज आपका जन्मदिन है और शादी की सालगिरह है तो घर में सरसों का तेल का दीपक जलाना, ओम शम अघोक्षाय नमः, ओम शम अघोक्षाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना, श्रद्धा अनुसार साबुत उड़द गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान करना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमनन। और बात करते हैं आज के सुझाव की। किसी ने भी आपको देवाधिदेव शनिदेव के नाम से भयभीत किया हो कि भाई साढ़े साती है, ढैया है, महादशा है, शनि प्रतिकूल बैठा है, कंटक शनि है। मित्रों, निजगत कर्मों की वजह से मनुष्य को तकलीफ आती है। भगवान शनिदेव किसी को तकलीफ नहीं देते। और है आपके पास तकलीफ तो 12 के 12 राशि के लोग, सभी लोग बरगद की वृक्ष की जड़ में दूध में शहद मिलाकर शाम सूर्यास्त के बाद अर्पित करें और उस मिट्टी से तिलक कर दें, कष्ट मिट जाएगा। नमनन। और बात करते हैं आज के पंचांग की। आषाढ़ कृष्ण पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2078, आषाढ़ मास की 12 परविष्टि, सक्षम 1943, आषाढ़ 5, तदनुसार शनिवार 26 जून 2021, प्रातःकालीन नक्षत्र उत्तराषाढ़ा नक्षत्र चंद्रमा धनु राशि में, प्रातःकालीन लगन मिथुन लगन और लगन में सूर्य गोचर कर रहा है। चंद्रमा धनु राशि में, मंगल और शुक्र कर्क राशि में, बुध राहु वृषभ राशि में, बृहस्पति कुंभ राशि में, शनि मकर राशि में, केतु वृश्चिक राशि। यह है ग्रहों का भ्रमण काल।
बात करते हैं आज के राहु काल की। आज का राहु काल प्रातः नौ बजे लेकर साढ़े दस बजे तक। राहु काल का शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आपकी है। नमन अब ले चलता हूँ नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में। क्या कहते हैं आप सभी की नक्षत्र आपके लिए। मैं बात करूंगा आप सभी की राशिफल की और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए नक्षत्र गणनाएं सफलता, लाभ और कार्य बनने का पूर्ण संकेत दी। आज काम बनेंगे, कामों में सफलता मिलेगी और लाभ भी मिलेगा, लेकिन कार्य क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी, इसलिए थोड़ा सा सोच विचार कर कार्य करें, खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें और प्रतिस्पर्धा के इस दौर में वाणी पर थोड़ी सी मधुरता रखी तो प्रत्येक कार्य आज आपके सफल होंगे। भागदौड़ है, परिश्रम है, लेकिन भागदौड़ और परिश्रम का परिणाम बड़ा अच्छा नजर आ रहा है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए नक्षत्र गणनाएं लाभ का संकेत दे रही है। क्या करें, अपने विचारों को संतुलित रखें, क्या ना करें, किसी से झूठे वादे नहीं करें। क्या उपाय करें मेष राशि वालों, श्रद्धा अनुसार गुड़, श्रद्धा अनुसार गुड़ सफाई कर्मचारी को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। और आप सफाई कर्मचारी है तो किसी मंदिर में दान दे देना। नमूना में बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि चंद्रमा अष्टम भाव में है और आज नक्षत्र गणनाएं परेशानी का संकेत। वाणी पर संयम रखें, नैतिकता का दामन पकड़ के, कानूनी मसलों में लापरवाही नहीं बरते, सरकार संबंधी किसी मामले में विशेष सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। वृषभ राशि वालों, वाद और विवाद की उत्पत्ति नुकसान दे सकती है, इसलिए वाद विवाद से दूर रहे। पारिवारिक संबंधों में मनमुटाव नहीं रहे, इस बात पर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। और आज वाहन को सावधानी से चलाना होगा। धन का अपव्यय है, बनते कार्य में बाधा है, सुबह से लेकर शाम तक गोचर थोड़ी सी सावधानी का संकेत, भयभीत नहीं रहे, सावधानी। क्या करें, कानून के दायरे में रखे कार्य करें, क्या ना करें, झूठ और धोखे से कोई कार्य नहीं करे। क्या उपाय करें वृषभ राशि वालों, माँ भगवती के श्री चरणों में गाय का शुद्ध घी का दीपक जलाओ और मात्र नौ बार ओम दुम दुर्गाय नमः इस मंत्र का जाप करके काम पे निकला, निकलेंगे तो काम बनेगा और कष्ट कम आएगा। नमूना में बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों, चंद्रमा सप्तम भाव बहुत लाभ, बहुत ही सफलता के भाव में गोचर कर रहा है। आज मिथुन राशि वालों को गुरु गोचर सफलता का पूर्ण संकेत दे रहा है। सभी कार्यों की योजना बनेगी और शुभ कार्य की योजना में आज सफलता दामन चूमेगी। शुभ कार्य की योजना बनेगी और शुभ कार्य की सफलता भी होगी। सभी प्रकार की बाधाएं दूर होगी, ऋण और रोग से छुटकारा मिलेगा और कारोबारी योजनाएं सफल होने के साथ साथ आर्थिक धनकोष में वृद्धि होगी। धन संपत्ति के लाभ के अवसर आज बढ़ेंगे और सुख के साधन भी बढ़ेंगे। विद्यार्थी और युवाओं के लिए नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा रहेगा और रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। क्या करें, नवीन कार्य का आरंभ करने के लिए आज अपनों को साथ रखना बहुत जरूरी। क्या ना करें, व्यर्थ की भागदौड़ और परिश्रम घर बैठे मोल नहीं ले। क्या उपाय करें, गणपति की पूजा करिए, गणेश गायत्री का जाप करना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमन बात करते हैं आज के शुभ समय यानी गुलिक काल के। और आज का गुलिक काल है प्रातः छह बजे लेकर साढ़े सात बजे तक। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य संपन्न कर सकते हैं। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों, चंद्रमा अनुकूल लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। ग्रह शुभ है, अनुकूल है। पुराने रोग, ऋण और रिपु से छुटकारा, शत्रुओं से छुटकारा, बीमारी से छुटकारा, कर्जे से छुटकारा का संकेत नजर। कहीं न कहीं से धन की प्राप्ति होगी, पिछली परेशानी से छुटकारा मिलेगा, स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा, ज्ञान विज्ञान में रुचि बढ़ेगी, कारोबार के क्षेत्र में उन्नति होगी और धन लाभ होगा, मातृ पक्ष का पूर्ण आशीर्वाद और प्यार प्राप्त होगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए नक्षत्र गणनाएं पूर्ण सफलता और लाभ का संकेत दे रही है। क्या करें? अनावश्यक कार्यों को सुलझाने के लिए परिवार का साथ ले। जो जिन जिस जिस चीज़ की आपको जानकारी नहीं है उसके लिए अपनों का साथ लेना बहुत ज़रूरी है। क्या ना करें, अनजान लोगों की बातों में नहीं आए। क्या उपाय करें? ओम श्राम श्रीम श्रम सह चंद्रमा से नमः, ये चंद्रमा का बीज मंत्र, इस मंत्र का जाप करना बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए। नमूना बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों, गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि काम बनेंगे, विघ्न और बाधाओं से छुटकारा मिलेगा, रुके हुए मसले हल होंगे, आसपास का वातावरण ठीक रहेगा, परेशानियों से छुटकारे के साथ साथ आज कहीं न कहीं से धन की प्राप्ति का संकेत भी नजर आ रहा है। लेकिन बहुत जरूरी, आर्थिक स्थिति इतनी मजबूत नहीं, इसलिए खर्चे पर अंकुश रखें और संतुलन बना के चलें। परिश्रम और मेहनत से नहीं घबराएं और वाणी पर थोड़ा सा संयम रखिएगा। और यदि आज आपके अपनों ने सहयोग किया तो बहुत सी बाधा और परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा है, समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है। क्या करें? भाई बंधुओं की मदद करें। क्या ना करें? अत्यधिक कार्यभार अपने ऊपर न लें। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार गेहूं आज किसी गरीब व्यक्ति को दान में दीजिएगा, जरूरतमंद को, बड़ा अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि गणनाओं की बात करें तो सितारे आज प्रतिकूलता का संकेत है। सितारों का संकेत है कि आज बहुत जरूरी मध्यस्थता सोच समझ कर करिएगा, बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करिए। उचित और अनुचित का विचार करके ही कोई कार्य करे। सरकारी कार्यों में रुकावट है, उच्च अधिकारियों से परेशानी का संकेत है और धन की चिंता है। गोचर इस बात का संकेत काम में ध्यान देना पड़ेगा, नौकरी में सहज रहना पड़ेगा, सहकर्मियों को साथ लेके चलना पड़ेगा। और गोचर इस बात का विशेष संकेत दे रहा है कि आज परिवार में कलह नहीं होना चाहिए। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं तो आज थोड़ा सा ध्यान देना होगा निजी जीवन पर। क्या करें? परिवार में सामंजस्य बनाकर चले। क्या ना करें तो बुजुर्गों की आज्ञा का अवहेलना ना करें। क्या उपाय करें? कहीं से किन्नर मिल जाता है तो प्रणाम जरूर करें और किन्नर को हरी वस्तुओं का दान दीजिए। नमन और बात करते हैं आज की यात्रा की। पूर्व दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन यात्रा पर जाने से पहले अदरक चबाकर यात्रा पर निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। देखिए जमाना बदल गया है, आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, लेकिन यात्रा में जाने से पहले ग्यारह कदम पूर्व दिशा की ओर बढ़ाइए।
फिर रुक जाइए, अपने इष्ट देवता का ध्यान करिए और मंगलमय यात्रा की प्रार्थना करते हुए अपने कुल देवता, अपने इष्ट देवता और अपने पितृ देवता का ध्यान करके राइट टर्न लेते हुए अब आप जाइए, जिस दिशा में आपको जाना चाहिए, कष्ट कम आएगा और यात्रा में सफलता जरूर मिलेगी। नमूना बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, ग्रह गोचर अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, कार्य क्षेत्र में सफलता हासिल होगी, शुभ फलों की प्राप्ति होगी और स्थायी सुख संपत्ति में वृद्धि होगी। किसी उत्सव में जाने का अवसर प्राप्त होगा। नए पुराने मित्रों से मिलने का प्रबल योग है और मसले सुलझते हुए नजर आ रहे हैं। विद्यार्थी और युवाओं के लिए गोचर पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। क्या करें? सामाजिक व्यवस्था में सहयोग करिए, क्या ना करें, किसी को धन उधार नहीं दे, क्या उपाय करें? तुला राशि वालों, नमः शिवाय पंचाक्षरी मंत्र है। श्रद्धानुसार इस मंत्र का जाप करते हुए मोगरे के पुष्प भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करिएगा, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, पारिवारिक मसले हल होंगे, परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा और पारिवारिक अनावश्यक परेशानी और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। पारिवारिक सहयोग से कारोबारी समस्या से राहत मिलेगी और घर में आपसी सहयोग और समन्वय की वजह से आर्थिक पक्ष बड़ा सुदृढ़ रहेगा। कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। संतान पक्ष अनु सरकार से लाभ, प्रशासनिक अफसरों को आज पूर्ण सफलता का योग। क्या करें? पुराने विवादों को समाप्त करिए आज। क्या ना करें? अधिकारी वर्ग को नाराज नहीं करें। आज क्या करें उपाय? वृश्चिक राशि वालों, एक लाल गुलाब हनुमान जी के श्री चरणों में अर्पित करिए और एक लाल रुमाल अपनी जेब में आज अपने पास रखना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनुराशि की। धनुराशि वालों, नक्षत्र गणनाएं पूर्ण लाभ और सफलता का संकेत। साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, स्वास्थ्य सुधार होगा, ऋण के लेन देन में लाभ मिलेगा और मनोकामना पूर्ण होगी। शत्रु अपने प्रयासों में विफल होंगे। ननियाल पक्ष से आज शुभ समाचार मिलेंगे और धन संबंधी मसले हल होंगे। आप विद्यार्थी, आप युवा हैं, गोचर इस बात का संकेत है कैरियर संबंधी मसलों में आज सफलता मिलेगी, परिवार का साथ मिलेगा, एजुकेशन के मामले सुलझेंगे और शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नया करने का अवसर भी मिलेगा आपको। क्या करें? बहुत जरूरी है आज इस बात पर ध्यान देना, कहीं आपके अपने तो दूर नहीं जा रहे हैं, अपनों को पास लाने का प्रयास करें। क्या ना करें, बहुत जरूरी, अपनों की आवश्यकता को अनदेखा नहीं करें। क्या उपाय करें? आज धनुराशि वालों अपनी भाल पर केसर का तिलक करिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों, चंद्रमा प्रतिकूलता का संकेत है। आज गोचर अनुकूल नहीं है, अत्यधिक आत्मविश्वास और क्रोध पर काबू रखना होगा, विवादित सौदों से अपना आप को दूर रखना होगा और उच्च अधिकारी और अफसरों से संबंध न बिगड़े इस बात पर ध्यान देना होगा। कार्य में व्यवधान है भाई, धन संबंधी समस्या है भाई। आज घर में वयोवृद्ध व्यक्ति का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, विशेषकर माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरतें। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि सफलता के लिए परिवार का साथ होना बहुत जरूरी है, इस पर ध्यान देना होगा। विशेष क्या करें?
कार्य क्षेत्र में उतावलापन नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए शांति से काम करिए। क्या ना करें, दायरे नहीं टूटने चाहिए, दायरों में रहकर काम करिए। क्या उपाय करें? ओम शम शनिश्चराय नमः, यह अद्भुत मंत्र है। आज दिन भर आपकी भीतर में, मानस में, भीतर की तारों से ये मन, मंत्र झनकारित होगा तो बहुत सी समस्याओं से आपको समाधान मिलेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों, नक्षत्र गणनाएं उत्तम संकेत दे रही है। आप प्रशासनिक अफसर है, आप राजनेता है, आप कारोबारी हैं या आप उच्च पदों पर विराजमान कोई नौकरी में कार्यरत हैं, आज सफलता, लाभ और उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने का अवसर मिला और आप सफलता भी प्राप्त करेंगे। स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा। उचित समय का लाभ आज आप अवश्य उठाना चाहिए। आपकी युक्ति, आपका काम करने का तरीका, आपकी इच्छा शक्ति कार्य सफलता में चार चांद लगाएगी। स्वजनों को भी कार्य सिद्धि प्राप्त होगी और धन के मसले को लेकर थोड़ी सी राहत जरूर मिलेगी। क्या करें? कार्य की गोपनीयता बनाए रखना बहुत जरूरी। क्या ना किसी का दिल नहीं दुखा। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार तिल गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, सारे कष्ट मिटेंगे। नमूना में बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों समय अनुकूल है, सितारे पूर्ण लाभ का संकेत दे रहे हैं। शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, कारोबारी योजनाएं बनेंगी, किसी मित्र के विशेष सहयोग से परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। घर परिवार में आमोद प्रमोद मनोरंजन में समय बीतेगा। और हैं आप राजनेता या फिर उच्च प्रशासनिक अफसर, तो आज पारिवारिक वातावरण आपके लिए बड़ा खुशियों से भरा, धन संबंधी आपके मसले होंगे, अच्छे रहेंगे और कोई नई जिम्मेदारी की ओर नक्षत्र गणना संकेत कर रही है। क्या करें? रुके हुए कार्य को पूरा करें। क्या करें? कार्य क्षेत्र में लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें? आज मंदिर में या किसी पवित्र स्थान में पीले चंदन का दान देना बड़ा शुभ रहेगा, या फिर आज चंदन का तिलक भाल पे लगाना बड़ा लाभकारी रहेगा। नमोना रहेगा। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। मित्रों और साथियों, ये मेरा अनुभव है, लादता मैं हूं नहीं, मानो न मानो आपकी मर्जी। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। नमूना रहेगा। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित-, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं।
मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गोमाता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गोमाता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, मेरी गोमाता को चारा मिले। और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गोमाता की सेवा करता है, उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी, इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है, क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं, मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, SHANI भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि SHANI भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।